हेलो एवरीवन सो ये जो sketch है, ये मैंने कल रात को स्टार्ट किया था और इसका जो background है, वो मैंने ग्रेफाइट से ही किया था बट मुझे इसका ग्रेफाइट का नहीं पसंद आया, इसलिए मैं इसको चेंज कर रही हूँ। और जो background है, मैं इसे थोड़ा कलर कर रही हूँ। कलर में आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं वाटर कलर यूज़ कर सकते हैं पोस्टर यूज़ कर सकते हैं फेविक्रिल यूज़ कर सकते हैं तो उसमें भी एक्रेलिक है, वो यूज़ कर सकते हैं और फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो इसका है वो ड्राई होने का प्रोसेस वो विद इन सेकेंड्स में हो जाता है बट अगर जैसे पोस्टर कलर है और वाटर कलर है तो उसमें आपका पेपर जो है वो काफ़ी थिक होना चाहिए बट इसमें मैंने जो पेपर है वो कम जीएसएम का यूज़ किया हुआ है। आ, ये जो है पेपर मेरा ये ऑलमोस्ट वन एटी जीएसएम का है जीएसएम पर मीटर स्क्वायर का। तो उसमें इतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है वाटर कलर को झेलने की इसलिए मैंने जो कलर यूज़ किया है वो एक्रेलिक ही है। आप चाहें तो फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं Acrylic एंड फैब्रिक में इतना कोई डिफरेंस नहीं है। And be careful when you are colouring. इसमें थोड़ा आराम से जाना है और charcoal का वर्क स्टार्ट करने से पहले पता होना चाहिए कि आपको कैसे charcoal अप्लाई करना है, कैसे स्टार्ट करना है। पहले ग्रेफाइट पे मास्टरी कर ली आपने, ग्रेफाइट से कंफर्टेबल हो गए हो आप, तो आप अपना charcoal वर्क स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि charcoal में हम शुरू तो करते हैं बट कई बार बनाने से पहले बन <laughs> बन कुछ और जाता है अगर नहीं पता है कि हाँ इसकी shading कैसे देनी है, इसकी shading को लाइट कैसे करना है, इसको फाइन ट्यून कैसे करना है। ग्रेफाइट में तो क्या है, ग्रिड में बहुत इजीली बना लिया हमने, बट charcoal के वर्क में आप ग्रिड का हेल्प नहीं ले सकते। तो विदाउट ग्रिड, विदाउट हेल्प आप डायरेक्ट ऐसे फ्री फ्लो स्केचिंग कैसे करोगे? तो पहले ग्रेफाइट पे ही कंफर्टेबल होने के बाद then you can move to this charcoal. और इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगा है बनाने में, रात को ही स्टार्ट किया था सोने से पहले एंड then I slept. फिर अभी मॉर्निंग में बस मैं इसका background है जो वो कलर कर रही हूँ, क्योंकि जो इसकी shading है लाइक शॉल फेस पे मैंने इतना कंसंट्रेट किया है थोड़ा सा, बट शॉल पे इतना नहीं किया है इसके background पे भी तो, और हेयर्स पे थोड़ा सा टाइम लगा है पर इतना भी नहीं। तो ऑलमोस्ट ये टू आवर में कंप्लीट हो गया है। इसकी shading जैसे मैंने थोड़ा सा ग्रेन वाला पेपर है, ग्रेन पेपर है, तो इसमें जो shading है थोड़ी डॉट्स में दिखेगी आपको, बट अगर आप प्लेन पेपर लोगे तो उसमें इस तरीके का नहीं दिखेगा जब आप शेड कर दोगे तो।
तो अभी ये background colouring हो चुकी है। और इवन ये ड्राई भी हो गया है अब। इसको थोड़ा सा एटलीस्ट वन और थर्टी सेकेंड ही लगेंगे आपको ड्राई करने में और इवन ड्राई भी हो चुका है अभी। और अब मैं इस पर ये Varnish अप्लाई कर रही हूँ। जो ये Varnish है, ये हमारा है फॉर ऑयल एंड Acrylic के लिए। आप ऑयल पेंटिंग पे कर सकते हैं और Acrylic पे भी कर सकते हैं। और दूसरा मैंने इसको फ़र्स्ट टाइम sketch पे ट्राई किया था एक तो उसमें मेरे को काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिला। आ, मुझे थोड़ा सा ग्लॉसी लुक आया, ना ग्लॉसी ना मैट, बट हाँ ये अच्छा है स्केचिंग के लिए, तो आप ये वाला Varnish यूज़ कर सकते हैं, स्प्रे बटा। और ग्लॉस है, ग्लॉस इतना ज़्यादा ग्लॉस नहीं है इसका, तो पर जब आपको यूज़ करना है तो यूज़ करने से पहले आप इसको काफ़ी डिस्टेंस पे रख के अच्छे से शेक कर लो, फिर उसके बाद अपने sketch पे ही अप्लाई करना, और वो भी काफ़ी डिस्टेंस से, एटलीस्ट ट्वेल्व सेंटीमीटर और वन फिट की डिस्टेंस से। और अपना जो background है उसको बचा लेना, जैसे टेबल है, अगर टेबल पे लग गया तो फिर वो क्लीन काफ़ी टाइम में क्लीन होगा, क्लीन ही नहीं होगा जल्दी। तो अभी ये जो sketch है मेरा रेडी हो चुका है और Varnish भी इवन ड्राई हो चुका है। तो ऑलमोस्ट थर्टी सेकेंड में आपका कलर और टेन सेकेंड में आपका Varnish ड्राई हो जाएगा। और वैसे अदरवाइज़ ग्रेफाइट है, charcoal है, आप उसको टच करोगे तो वो फिंगर्स पे लगते हैं, बट अब आपने ये लगा दिया है तो ये फिंगर पे नहीं लगेगा। और ये ड्राई होने के बाद पेपर और भी स्मूथ और फ्लैट हो गया है, जैसे आपको दिख रहा है इसमें कि थोड़ा सा वेव आ गया है, बट अभी वेव नहीं है। तो मैं फाइनल दिखाती हूँ आपको। तो ये हमारी फाइनल इमेज है और इसमें हमारा जो पेपर है ये आप देख सकते हो बिल्कुल स्टिफ है, स्ट्रेट है और इसमें कोई भी वेव नहीं है। तो ये कुछ टाइम ड्राई होने के बाद, लाइक वन मिनट के बाद ये अपना एकदम एग्जैक्ट पोजीशन ले लेता है, स्ट्रेट हो जाता है। और अगर इस वीडियो से लेकर आपको कुछ ऐसा जानना है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। And if you find this video helpful, again subscribe and like, and you can ask any question related to the background and sketch.